हेलो एवरीवन, आज है नाइन्थ फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Indian Oil कॉर्पोरेशन के बारे में। देखिए, अस्सी रुपए से भी कम कीमत का ये शेयर है और डेफिनेटली काफ़ी बड़ी कंपनी है, सरकारी कंपनी है और भारी भरकम डिविडेंड पे करने के लिए भी ये कंपनी जानी जाती है। लेकिन Indian Oil हाल फिलहाल में कुछ ऐसा कर रहा है जिससे फ्यूचर में कंपनी को बहुत ही ज़्यादा फायदा हो सकता है और गवर्नमेंट जो है वो उस पर फोकस भी कर रही है और बहुत ज़्यादा पैसा जो है वो यहाँ पर स्पेंड भी कर रही है। वीडियो में हम उसके बारे में बातचीत भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अस्सी रुपये से भी नीचे शेयर ट्रेड कर रहा है Indian Oil कॉर्पोरेशन का और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Indian Oil के शेयर में मतलब एक डेढ़ परसेंट के सॉरी एक परसेंट के आसपास ही गिरावट भी है। एटी थ्री रुपीज से टूटकर नीचे आया, लेकिन अभी सपोर्ट बना रहा है। देखो, अस्सी रुपए के नीचे, के नीचे जब भी शेयर गया है खरीदारी के मौके बने हैं। इससे पहले मैंने कहा था कि पचहत्तर के नीचे खरीदारी के मौके बन रहे हैं और कई बार वो पचहत्तर के नीचे गया भी था, उसके बाद इसने अच्छी खासी रफ्तार भी दिखाई। अगर आप एक साल का ग्राफ देखोगे तो पिछले एक सालों में तकरीबन एक परसेंट की गिरावट है और इस बीच नब्बे रुपए तक गया, टूट कर पैंसठ तक भी आया था, लंबा वक्त बीता, बढ़िया रफ्तार पकड़ी। और ये वो लेवल से कई सारे वीडियोस भी थे मेरे कि खरीदो खरीदो खरीदो, कुछ नहीं होने वाला इस कंपनी को। काफ़ी लोग जब आर्ग्यूमेंट भी देते हैं कि भैया ऑयल तो खत्म हो जाएगा, तो अगेन मैं कहूँ ऑयल खत्म अगर हो भी जाएगा तो बहुत लंबा वक्त है उसके लिए, लेकिन कंपनी ईवी में भी बहुत कुछ कर रही थी। जैसे कि कंपनी ने पहले भी अनाउंसमेंट करी थी कि आने वाले दौर में ईवी के लिए भी कंपनी सेटअप कर रही है बहुत सारी चीज़ें, लेकिन अभी बजट में एक बड़ी अनाउंसमेंट हुई थी। बजट में सरकार जो है वो हाइड्रोजन बेस्ड एनर्जी के ऊपर भी बहुत बड़ा पैसा स्पेंड कर रहे हैं और ऐसे में, ऐसे में Indian Oil बड़ी अनाउंसमेंट करी है कि हाइड्रोजन कैरिंग पोटेंशियल के लिए जो पाइपलाइन, जो गैस ट्रांसफर के लिए पाइपलाइन इस्तेमाल होती है, हम सब जानते हैं, लेकिन जो Indian Oil के जो चीफ है उनकी तरफ से स्टेटमेंट आया कि gas pipeline to be soon tested for hydrogen carrying potential, कि भैया हाइड्रोजन कैरी करने का पोटेंशियल है कि नहीं उसके लिए टेस्ट की जाएगी, और ये बहुत बड़ी बात है। और देखो कंपनी खुद को भी भैया अपने आप को अपग्रेड रखती है, ये भी अपने आप को अपग्रेड रख रहे हैं। ईवी की बात हो रही तो वहां पर भी काम शुरू कर रहे, कर चुके हैं ये। इसके अलावा अब हाइड्रोजन के लिए भी जो एनर्जी वगैरह जो है उसके ऊपर भी कंपनी काम करना शुरू कर चुकी है और सरकार डेफिनेटली बहुत बड़ा पैसा स्पेंड कर रही है। बजट में अनाउंस भी हुआ था ये सारी चीज़ें। इवन रिलायंस भी बहुत अग्रेसिवली इस स्पेस में आगे काम कर रही है। अगर Indian Oil की मैं बात करूँ तो company definitely large cap company, एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम अगर आप देखो तो छियासी लाख से भी ज़्यादा का इसका वॉल्यूम है। बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड होते हुए हमें नजर भी आए हैं। कंपनी को लेकर मैंने हमेशा कहा है कि जब भी ये हाई प्राइस पे होगा खरीदारी के मौके नहीं है, लेकिन जब ये सस्ते दाम पे मिल रहा होगा खरीदारी के मौके हैं। जब शेयर अस्सी रुपए के ऊपर गया तो मैंने कहा था मैं नहीं खरीदूंगा, नब्बे पैसा मैंने कहा था मैं नहीं खरीदूंगा इसको, लेकिन जब भी ये आपको साठ रुपए पर मिला, पैंसठ रुपये मिला, सत्तर रुपये मिला, कई सारे मेरे वीडियोस थे, खरीदो खरीदो खरीदो।
रीज़न यही है कि देखो कंपनी जो है साल भर में आपको कम से कम सात आठ रुपए का डिविडेंड पे कर देगा, और अगर आपकी बाइंग प्राइस सत्तर अस्सी रुपए की है, मतलब आपको दस परसेंट आपको सिर्फ और सिर्फ डिविडेंड से मिल गया, जो कि अभी के वक्त में देखा जाए तो बैंक एफडी से तो कई अच्छा है, लेकिन इवन कई म्यूचुअल फंड्स और एसआईपी भी इतना रिटर्न जनरेट नहीं कर पा रहे हैं, वो भी गिरते हुए बाजारों में। Indian Oil देखा जाए तो कंपनी लार्ज कैप तो है ही, इवन कंपनी प्रॉफिट में भी आ चुकी है। हालांकि पिछला पिछले दो क्वार्टर खराब रहे थे इनके लिए, लगातार लॉसेस हुए थे इन्हें, लेकिन इस क्वार्टर में दो लाख करोड़ से भी ज़्यादा का इनका रेवेन्यू रहा और सात सौ पचहत्तर करोड़ के आसपास का मुनाफा रहा। कंपनी ने अच्छा प्रॉफिट कमाया, कंपनी का अच्छा रेवेन्यू भी हमें देखने को मिला, जो कि बहुत अच्छी बात है और ऐसा होना भी चाहिए। कंपनी आगे और बड़े रेवेन्यू कमाएगी, प्रॉफिट भी कमाएगी, क्योंकि कंपनी जो पिछले साल तक प्रॉफिट इनका छः हज़ार सात हज़ार करोड़ का क्वार्टरली प्रॉफिट था, बाद में दो क्वार्टर में खराब रहे क्योंकि मार्जिन पर असर पड़ा ज़रूर था, लेकिन अब दोबारा से कंपनी ट्रैक पर लौट रही है। कंपनी के बारे में देखें तो बहुत बड़ी होल्डिंग प्रमोटर के पास भी है, और प्रमोटर यहाँ पर कौन है भैया? गवर्नमेंट है, सरकार है। यहाँ पर एक भी शेयर गिरवी नहीं है। ओएनजीसी बहुत बड़े हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर है, यहाँ पर फोर्टीन पॉइंट ट्वेंटी परसेंट की होल्डिंग इन्हीं के पास है। मतलब कि प्रमोटर की होल्डिंग और ओएनजीसी की होल्डिंग जो है वो कभी कम नहीं होने वाली है। Indian Oil को लेकर देखा जाए तो अच्छी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड तो हो ही रहे, लेकिन साथ ही साथ अगर हम बात करने जाए तो कंपनी में according to money control user ग्यारह परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेच दो, एटी नाइन परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी को लेकर अगर आप देखोगे तो इन्होंने हाल फिलहाल में पिछले साल देखा जाए तो दो बार डिविडेंड भी पे किया था। इस बार इनके नतीजे तो आ गए, लेकिन डिविडेंड को लेकर कोई अनाउंसमेंट उतनी बड़ी यहाँ पर हुई नहीं है। लेकिन मुझे लगता है कि कंपनी दोबारा डिविडेंड डेफिनेटली अनाउंस करेगी और बहुत जल्दी यहाँ पर आपको वो चीज़ भी देखने को मिल जाएगी। पिछले साल अगर आप देखो तो चार रुपये फिर दो रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड इन्होंने अनाउंस किया था। दो हज़ार इक्कीस में भी देखा जाए तो तकरीबन साढ़े नौ रुपये का डिविडेंड था यहाँ पर। कंपनी के रेवेन्यू जो कम हो रहे थे वो बढ़ना शुरू हुए और अभी ये और बढ़ेंगे, डेफिनेटली बढ़ेंगे, क्योंकि दो लाख करोड़ से भी ज़्यादा के इनके रेवेन्यू है। हालांकि दिक्कत आएगी प्रॉफिट्स में, जो प्रॉफिट चौबीस हज़ार पच्चीस हज़ार करोड़ के थे वो इस बार बहुत कम होंगे, क्योंकि पहले दूसरे क्वार्टर में कंपनी ने लॉस दिखाया है, तीसरे क्वार्टर में प्रॉफिट है लेकिन सात सौ पचहत्तर करोड़ का छोटा सा प्रॉफिट है। तो अभी भी तीन क्वार्टर का अगर हम एवरेज निकालते हैं तो कंपनी लॉस में है। चौथा क्वार्टर डेफिनेटली बहुत बड़ा होगा और काफ़ी बड़े प्रॉफिट्स आपको देखने को मिलेंगे। Indian Oil corporation P ratio four point forty six है, सस्ता ज़रूर है यहाँ पर। सेक्टर पी बारह साढ़े बारह का है, सस्ता डेफिनेटली मैं कहूँगा इसको। सिक्सटी सेवन परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। मेरी क्या रिकमेंडेशन है, पहली चीज़ अस्सी रुपये के ऊपर नहीं खरीदूंगा मैं इसको। मौके कहाँ पर बनेंगे खरीदारी के, तो मेरे हिसाब से जो मौके बनेंगे वो पचहत्तर रुपये के आसपास बनेंगे। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो fifty one point fifty percent की होल्डिंग है प्रमोटर के पास, टू परसेंट की होल्डिंग है म्यूचुअल फंड के पास, 9.55% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 7.14% की होल्डिंग है एफआईएल्स के पास, रिटेल्स और अदर्स की मिलाकर 29.81% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 4.97% की होल्डिंग के साथ है, अदर पार्टीज 24.84, जिसमें से ओ एन जी सी भी आ जाता है बड़ी होल्डिंग के साथ यहाँ पर। और इसको मैं कंपेयर करूंगा सितंबर से तो कोई उतना बड़ा चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है, मतलब जो है वो जो होल्ड कर रहे हैं वो होल्ड कर ही रहे हैं और मुझे लगता है कि आगे भी होल्ड करेंगे। कंपनी डेफिनेटली एक बड़ा डिविडेंड पे करती है, आगे भी पे करेगी। मेरे हिसाब से कंपनी इस साल आपको कम से कम छः या सात रुपए का डिविडेंड पे करेगी। आपकी जो बाइंग प्राइस है वो पचहत्तर रुपए के आसपास होनी चाहिए अगर वहां पर शेयर आपको मिलता है तो। और इवन अगर मार्केट कंडीशन मानो कि ग्लोबली कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो कि ख़राब हो बाजार के लिए, और अगर गिरावट आती है यहाँ पर, तो मेरे हिसाब से हर गिरावट में खरीदारी के मौके बनेंगे। कंपनी डूबने वाली नहीं है। कंपनी अगर प्रॉफिट नहीं कर पाएगी, कंपनी के लॉस अगर आपको देखने को मिलेंगे, तो सरकार भैया कोई राहत पैकेज लेकर आ जाएगी इनके लिए, इसमें कोई शक की बात नहीं है। और कंपनी आने वाले दौर में अगर आप कह रहे हो कि ऑयल ख़त्म हो रहा है, तो देखो अभी भी ऑयल है, कई सालों तक तो चलने वाला ऑयल है हमारे पास। इसके अलावा ईवी में भी कंपनी काम कर रही है, इसके अलावा हाइड्रोजन में भी कंपनी काम करते हुए आपको नज़र आएगी और सरकार बहुत ज़्यादा स्पेंडिंग वहाँ पर कर रही है और डेफिनेटली इनको भी बहुत एक फ़ायदा जो है वो मिलेगा। हालांकि ये फ्यूचर टेक्नोलॉजी है, चाहे हम हाइड्रोजन की बात करें, ईवी की बात करें, ये फ्यूचर टेक्नोलॉजी है, अभी उतने बड़े पैमाने पर नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली एक बहुत बड़ा फ्यूचर है इनका। अभी इनका जो ऑयल और गैस का बिजनेस है वो काफ़ी अच्छा चल रहा है और आगे भी इसी तरीके से चलता रहेगा। तो मेरे हिसाब से कंपनी में खरीदारी करी है, बने रहिए। और फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, पचहत्तर रुपये के लेवल पर आपकी नज़र होनी चाहिए, वहाँ पर जाता है तो डेफिनेटली डेफिनेटली एक अच्छे मौके बनेंगे खरीदारी को लेकर। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Indian Oil कॉर्पोरेशन के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.